अस्राम लेकम आज आपको एक और चोकलेट बनाना सिखा आ रहे हैं अल्मॉन चोकलेट जिसके लिए 200 ग्राम डार्क चोकलेट ली है 1500 ग्राम मिल्क चोकलेट 1500 ग्राम बादाम इनका गरम पाने में डालकर शिलका उतार लिया है और तीन खाने के चमच मक्खन double boiler पर सब चीजों को मेल्ट कर लेंगे मिल्क चोकलेट डर्क चोकलेट और मखन डालकर इनको मेल्ट कर लेंगे सब चीज़ए अच्छी तरह से मेल्ट हो गई है अब इसमें बादाम डालकर मिक्स कर लेंगे चॉकलेट को सेट करने के लिए हमने केक का मोल्ड ले लिया है इसमें बटर पेपल लगा दिया है आप इसमें ये चॉकलेट डाल देंगे मोल्ड में चॉकलेट को डाल दिया है आप इसको दो से तीन केंटे के लिए फ्रिज में ठंडा कर लेंगे चॉकलेट सेट होगी है आप इसको मोल्ड से निकाल के काट लेंगे आलमंड चॉकलेट को सेर्व कर दिया है बहुत एज़ी हो इसमें पर रेस्पी है आप इसको जुरू ट्राइ कीजेगा और बताइए आपकी आलमंड चॉकलेट कैसी बनी अगर आपको रेस्पी एच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना बोलें आला हफीज झालमंड चॉकलेट झालमंड चॉकलेट दान युकलेट झाल झाल